नमस्कार आप सभी का भगव स्वागत हैं आज का हमारा विशह है बड़ा ही अनुका इंट्रेस्टिंग और वो है तो जब भी हम किसी वीडियो को देखते हैं पाद मिष्ट्री की हो एस्ट्रोजी की हो या किसी टेरो कार्ड रीडिन्ग हो तो मारे अंदर से एक जिग्या सा प्रता होती है कि काश हम भी ऐसा कुछ बन जाएं लेकिन क्या हमारे पास ऐसी योगता है हातेली के माद्यम से हम जान सकते हैं कैसे आए करते हैं विस्टेशन देखिए यदि आपका ये जूपिटर माउंट वैल डवलप्ड हो और यहां पर एक प्रिरिंग ऑफ सोलोमन बनी हो तो पहला इशारा करती है कि आपका रुझान ओ कर्ट साइंसमें हो सकता है आगे चलिए यह हमारा संफमांट इसके नीचे यह हमारा क्वाड रेंगल इस क्वार्ड रेंगल पर एक क्रॉस हो जो हर्दे रिखा से भी जुड़ा हो और नीचे मस्स रिखा से भी जुड़ा हो ये आदमी को और मुश्रम बनाएगा धान भी के बनवाएगा अंद विश्वासी बना सकता है लेकिन खास बात क्या है इसकी कि ऐसे आदमी के पास ना एक बॉर्ण टैलेंट होता है और वो होता है कि वह इन गूड़ विद्याओं में पारंगत हो सकता है उसके पास ये परतिवा होती है जन्मजाथ तो पहला रिंगाउट सॉलोमन दूसरा क्रॉस मिस्टिक क्रॉस आगे चलिए कि यहां शनी से एक भाग गे रेखा निकली और वो पहुच गई यहां जा लायल बलाइन से निकले चाहे ल्यूनर से निकले चाहे राओ छे多 से निकले कहीं निकले बस पहुच जाए शनी परवत अब देखिए यह हमारी मास्टिस्ट का यह हमारे फेट लाइन अगर बुद्ध से लाइफ लाइन से एक रेखा निकली माली यहां से निकली और यह गई बुद्ध की तरफ क Bubble देखिये यह हमारी प्रेड लाइन यह हमारी को स्थ्राइंगल बना इसको बोलते हैं मनी ट्राइंगुल वैसे तो नाम जही मालूम पड़ता है कि साइद मनी का कोई ट्रैंगल है दन का कोई ट्रैंगल है लेकिन इसके कई जवरूप हैं एक विशेश बात इसकी कि जिसके हाथ में मनी ट्रैंगल बनता है न एक तो राहू उस पर अधिक परभाव नहीं दिखा पाता है दूसरे उसके पास ओकल्ड साइंसेज में सफल होने के भरपूर मौके होते हैं क्यों देखो रिंग आफ सॉलोमन क्रोस यहाँ ट्रैंगल बना मतलब हमारे भाग्यने साथ दिया हमारी बुद्धे साथ दिया और साथ में यहां पर वेबसाइट जुड़ गया प्रोस्पैलिटी जुड़ गई बुद्धी जुड़ गया और बुद्ध अपने आप में एक बहुत बड़ा कारक है साइकिक एबिलिटीज के पीछे तो अगर हमारे पास तीन भी कारक हैं स्क्रेक्टर रिंगाप सॉलोमन यह क्रॉस और यह मरी ट्रैंगल इतना ही काफी है लेकिर आगे चलते हैं देखिए यह हमारा ल्यूनर चंद्रपरवंत अगर यह विक्सित है वेल डवलप्ट है तो आपके अंदर स्टाइकिक एबिलिटीज बढ़ जाएंगी तो ल्यूनर माउंट उठा हुआ यहाँ पर मने ट्रैंगल यहाँ पर क्रॉस यहाँ पर रिंगाप सॉलोमन और जुबिट्रे भी उठा हुआ शब इशारा कर रहे हैं कि आपको गुड़ विद्याओं में सफलता मिल सकती है कि और अगे चलिए यदि यह हमारा कि बुद्ध पर्वत यह भी विख्षित है और माली जीए यहां से एक लाइन निकली थोड़ा कर लेते हुए और वो चली गई बुद्ध छेत्र तक माली यह लाइन थोड़ी कर लेते हुए पहुंच गई कि चंद्ध छेत्र तक मतलब किसी ना किसी रूप से बुद्ध और चंद्र का मिलान हो गया है तो यह तो बहुत बहुत बड़ी सफलता है जा तक बहुत बड़ा विद्वान बनेगा और वो भी ओकल्ट साइंस में लेकिन यहां एक बाद धनकना कि यह लाइन कर लेते ही ब जा सकती है एक और है उकल्ट साइंस अगर यहां मून के ऊपर एक यह हाफ मून जैसा साइन बन जाए यह भी इशारा करता है कि आपके पास टैलेंट है कि आप ऑकल्ट साइंस में एक सफल व्यक्तिव बन सकते हैं सफल तापा सकते हैं यदि आपके हाथ में लक्षण है या इनि मैंसे कुछ भी लक्षण है मान लीजिए बस ये गुरू परवत उठा हुआ है क्रॉस है और मनी ट्राइंगल है इतना ही काइफ काफी है एक सफल व्यक्तिव साइंस एक्सपर्ट बनने के लिए लेकिन साथ में अगर लूनर भी अच्छा है तो बात ही क्या अगर लूनर का और बरकदे का सम्मद बन गया तो और भी अच्छा अगर लूनर पर एक साइन बन गया हाप मून का ये तो बहुत ही अच्छा सब इशारा कर रहे हैं कि आप के पास परतीबा है कि आप किसी ओकल साइंस में चाहे वो एस्ट्रोजी हो चाहे वो पामिस्ट्री हो चाहे वो फेस रेडिंग हो चाहे वो टेरो कार्ड रेडिंग हो ऐसी कैसी कई विद्याएं हैं गुप्त विद्याएं उनमें आप पारंगत हो सकते हैं तो ये चन हमारे हतेली पर उभरते हैं आशा करता हूँ आपको बातें समझ आई होंगी आपने समय निकाला वीडियो को देखा आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जल्दी ही एक नई वीडियो में आपके सामने प्रतुर होता हूँ तब तक के लिए बाई-बाई नमस्कार थैंक यू